नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सावन रविवारी अमावस्या, घर में यहाँ जला दें एक दीपक और दो लौंग, पितृदोष नजर दोष से मिलेगी मुक्ति, छप्पड़ फाड़ के बरसेगा पैसा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों सावन मास में पड़ने वाली अमावस्या तिथि को हरियाली अमावस्या के नाम से जाना जाता है। सावन अमावस्या के दिन भगवान शंकर और माता पार्वती की पूजा करने से सभी तरह के कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। और इस बार यह सावन रविवारी अमावस्या चूंकि रविवार के दिन पड़ रही है, इसलिए इसे रविवारी अमावस्या भी कह सकते हैं। तो यह 8 अगस्त को दिन रविवार को पड़ रही है। इस दिन भगवान विष्णु जी की पूजा करने का भी विशेष महत्व और फल मिलता है। इस साल यह जो सावन अमावस्या 8 अगस्त दिन रविवार को है, इस अमावस्या पर दान करने का और तीर्थ स्नानों में स्नान करने का विशेष लाभ मिलता है। चूँकि जैसे कि गंगा नदी में संगम में नहाएं, तीर्थ सरोवर में नहाएं, लेकिन अगर चूंकि अभी कुछ समस्याएं चल रही हैं, नहीं जा पा रहे हैं, तो आप अपने घर में भी एक बाल्टी पानी में थोड़ा सा यानी गंगा जल के कुछ बूंदे डाल के नहा सकते हैं, तो उसका उतना ही फल मिलेगा। और दान करने का विशेष महत्व है। अमावस्या के दिन तिल का दान करने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं, पितृदेव का आशीर्वाद मिलता है और कई गुना अधिक फलों की प्राप्ति होती है। इस अमावस्या पर पितरों के से संबंधित कार्य करने से पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। हरियाली अमावस्या के दिन जैसे कि पेड़ पौधे, इन चीज़ों का भी विशेष महत्व होता है। ये चीज़ें लगाने से भी आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है, जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। अमावस्या पर पितरों के निमित्त स्नान, दान, श्राद्ध, तर्पण करने से पितृदोष तृप्त होते हैं, उनसे मुक्ति मिलती है और उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है, कष्ट से छुटकारा मिलता है। पितृदोष हो, नजर दोष हो तो तिल का दान करें। उस दिन सूर्यदेव को एक लोटा जल जरूर अर्पित करें। सूर्यदेव को एक लोटा जल सूर्योदय के समय अर्पित करें। उसके बाद एक लोटा जल में काला तिल डाल के अर्पित करें तो जीवन की समस्त मनोकामनाएं पूरी होती है। अब चूंकि दोस्तों इस बार सावन रविवारी अमावस्या रविवार के दिन पड़ रही, इसलिए इसका विशेष महत्व और भी बढ़ जाता है। इसलिए चूंकि हरि विष्णु और माता लक्ष्मी जी की भी असीम कृपा प्राप्त होती है और अमावस्या तिथि भगवान शनिदेव को भी समर्पित होती है, बहुत ही प्रिय तिथि होती है। तो इस दिन अपने पूर्वजों को याद कर पूजा पाठ कर गरीबों को दान करने का विधान है ताकि पितृदोष से मुक्ति मिले आपको। और चूंकि सावन का महीना चल रहा है, महादेव का महीना, और रविवार के दिन यह जो पड़ रही है अमावस्या, श्रावण मास की अमावस्या, और भी शुभ फलदायी और कई तरह के लाभ और योग, सर्वार्थ सिद्धि योग के साथ साथ अमृत सिद्धि योग का भी निर्माण हो रहा है।
तो तमाम तरह के जो दुर्लभ शुभ संयोग हो बन रहे हैं, इनसे भी लाभ होगा। अब चूँकि सावन रविवारी अमावस्या के दिन आपको घर के में अपने मुख्य दरवाजे के पास आपको दीपक ज़रूर जलाना चाहिए। शाम के समय जलाएँगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और शाम के समय दीपक जलाते समय आप उसमें दो लौंग ज़रूर डाल दीजिए। दो लौंग डालने के बाद आप जब ये दीपक जल जाए तो इस दो लौंग को आप निकाल कर चाहें तो अपनी पूजा यानी अपने कीमती सामान जहाँ रखते हैं अलमारी में वहाँ रख दें तो छप्पड़ फाड़ के धन संपदा की बारिश होती है, कभी भी धन की कमी नहीं होती। अब चूँकि पितरों के निमित्त ये अवश्य तर्पण वगैरह के लिए और उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए क्या करेंगे, नहा धो के एक लोटा जल जब आप सूर्यदेव को अर्पित करेंगे तो पितृदेव के निमित्त भी अर्पित करें। तो आप काला तिल डाल के और दो लौंग डाल करके आप निश्चित तौर पे पितृदेवों को जल दे तो इससे पितृदेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। और दोस्तों, खासकर अमावस्या तिथि के दिन आप जैसे कि तेल का एक दीपक, सरसों का तेल का दीपक चाहिए हो तो आप क्या करें, पीपल के वृक्ष के नीचे भी जला सकते हैं। क्योंकि शनिदेव से संबंधित अमावस्या और प्रिय होती है तो पीपल के वृक्ष के नीचे जलाएँगे तो भगवान विष्णु जी भी प्रसन्न होंगे और शनिदेव भी प्रसन्न होंगे। तो एक दीपक आप यानी पीपल वृक्ष के नीचे जलाएँ और देखिए दीपक जो होता है, दीपक में दो लौंग डालना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने पूजा स्थान पर भी जलाइएगा शाम के समय। लेकिन अपने मुख्य दरवाजे पर आप चाहें तो एक दीपक दाईं तरफ, एक दीपक बाईं तरफ जलाएँ और दो लौंग जरूर आप उसमें दो दो लौंग डाल दीजिए। लेकिन चूँकि सावन रविवारी अमावस्या के दिन इस बार पड़ रही तो और भी ज़्यादा इसका विशेष महत्व बन जाता है, इसलिए आप अपने घर के आंगन पर अगर आप एक दीपक जलाएं और उसमें दो लौंग डाल दें और दो लौंग डालने के बाद वहीं पर बैठ के अपनी मन की मनोकामना बोल दें। नौकरी की मनोकामना है तो वो बोल दें, बिजनेस व्यापार में तरक्की चाहते हैं तो वो बोल दें। तमाम तरह की इच्छाएं शत्रु विरोधी नज़र दोष से मुक्ति पाने के लिए तमाम तरह की इच्छाएं बोल दें तो आपको लाभ होगा। अब चूंकि नजर, बहुत से लोगों को नज़र दोष लग जाता है और पितृ दोष का भी, यानी जिनको पितृ दोष होता है जिनकी कुंडली में या नज़र दोष आए दिन लगते रहते हैं, तब क्या करेंगे आप निश्चित तौर पे क्या करें कि एक दीपक आप जलाकर अपने बीच आंगन में और आप दो लौंग ले लीजिए और अपने सर से तीन बार उल्टे बार के उस दीपक में डाल दीजिए और इस दीपक वो इस दीपक को पूरे घर में दिखाइए। ध्यान रखिएगा, पूरे घर में दिखाइए, आप पूरे घर में इसकी लौ दिखाइए। उसके बाद आप क्या करें कि इस दीपक को अपने मुख्य दरवाजे के पास आप रख दीजिए तो जीवन के कष्ट मिटते हैं, नज़र दोष पितृदोषों से मुक्ति मिलती है, तमाम तरह की जो ग्रह बाधाएं हैं उनसे मुक्ति मिलती है, ग्रह पीड़ाओं से मुक्ति मिलती है। तो पितरों के निमित्त तो वैसे भी आवश्यक दिन तर्पण करते हैं और दान करते हैं। पितरों को प्रसन्न करने के लिए पितरों के निमित्त तर्पण दान करने से न केवल पितृदोष से मुक्ति मिलती है बल्कि काल सर्प दोष जैसे महा अशुभ योगों से भी मुक्ति मिलती है। और इस दिन जैसे कि चूँकि हम एक छोटा सा उपाय आपको हम इस वीडियो में, चूँकि हमने टॉपिक ही रखा है कि एक दीपक और दो लौंग, यहाँ पर रख दे। चूँकि देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होता है कि देखिए सावन के समय अगर रविवार के दिन अमावस्या पड़ जाए तो बहुत अच्छा माना जाता है। देखिए एक दीपक जला लिया, एक दीपक में दो लौंग डाल लीजिए। दो लौंग डाल के आप अपने जो आपके घर में अगर किसी को नज़र दोष लग गई है तो उसके सर से तीन बार उल्टे बारिए और तीन बार उल्टे बार के, और चाहें तो अपने घर की शुद्धता के लिए, निगेटिव ऊर्जा को बाहर करने के लिए पूरे घर में दिखा सकते हैं ये दीपक। और उसके बाद इसमें अब चूंकि लौंग तो डला ही है, दीपक भी जला हुआ है, तो इस दीपक को आप चाहें तो रविवारी अमावस्या के दिन आप अपने घर के पश्चिम दिशा की ओर रख दीजिए। पश्चिम दिशा शनिदेव से संबंधित होता है और शनिदेव को अमावस्या तिथि काफ़ी प्रिय तिथि होती है, इसलिए पश्चिम दिशा की ओर अपने घर की ओर रख दें। जब ये बुझ जाए दीपक तो लौंग को निकालकर आप अलमारी में रखिए तो छप्पड़ फाड़ के धन संपदा आएगा, धन की कमी कभी नहीं होगी। और आपको ये जो बहुत प्रकार की निगेटिव एनर्जी है ये भी आपके घर से दूर होगी। और दीपक का महत्व भी चूँकि अमावस्या के दिन काफ़ी होता है। और एक दीपक आप अपने पूजा स्थान पर जरूर जलाइएगा। भगवान विष्णु जी के निमित्त, माता लक्ष्मी जी के निमित्त, भगवान भोलेनाथ की भी पूजा आराधना करिए, क्योंकि श्रावण का महीना चल रहा है और भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय होती है अमावस्या तिथि। तो इसलिए आप एक दीपक आप पूजा स्थान पर जलाएंगे तो दो लौंग, देखिए दो लौंग जरूर आप डालना मत भूलिएगा। लौंग और दीपक का यह चमत्कारिक उपाय आपके जीवन के तमाम तरह के कष्टों से आपको बाहर निकालेगा, तमाम तरह के सुख सुविधाएं आपको प्राप्त कराएगा, जीवन में धन धान में वृद्धि करेगा। दोस्तों आपको सावन रविवारी अमावस्या के दिन विशेष रूप से एक दीपक और दो लौंग का प्रयोग करके जीवन की समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति कर सकते हो। वैसे देखें आप चाहें तो अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं निगेटिव एनर्जी के बाद से, आए दिन आपको लगता है कि पितृदोष के निमित्त ही कुछ समस्या है, तो आप क्या करेंगे, एक दीपक ले लें और किसी तिराहे पे जाकर उसमें दो लौंग डाल के और जलाकर चले आइए और अपने पितृदेव आपके पूर्वज हैं उनका स्मरण करके चले आइए, तो इससे भी आपको बहुत राहत मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय शनिदेव।